तो एलेवन क्लास स्टार्ट करते हैं मैथमेटिक्स में NCRT बुक से टिंगमेटरी चेप्टर में एक्साइज लास्ट एक्साइज में इस लास्ट वीडियो में ने काफी कोश्चन करा दिये थे इस पर एक्साइज में इस लगते हुए इस पर एवलेबल ने वीडियो आप देख सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं इसका कोश्चन नमर थर्ट मिस्टिन इसमें तो थर्ड कोश्चन काफी जादे स्क्वाइब कोश्चन के साथ लेकर आना है यह वैल्यू चाहिए अब कैसे लगा है आप सोचेंगे स्क्वाइर ओपिन कर देंगे आंसर आ जाएगा आ सकता है कि बहुत टिपिकल मेथड रहेगा मैं सिखाने जारू आपको शॉटकट मेथड उसके लिए करना है कि आपको रिया दिखेगा जब भी दो चीज़े एगा सें कीहां ना साइन के लिक देता हुए यहां पे, तो साइन में कौन साइना है यहां सा यहां पे मानस से इसलिए मैं निगेटिव ले रहा हूँ तो लघाते हैं फाओल इसमें इसमें होता है में लगाते हैं कितना हो जाएगा 2 cos x plus y upon 2 कि x y cd है फिर क्या आजाएगा cos x minus y upon 2 x y cd है यहां चलना है बाहर square वो लगा दीजिए plus same as इस पर आई है इस पर लगाते है फॉल यह लगा हुआ है 2 cos x plus y upon 2 into sin x minus y upon 2 2 अब बाहर के लगा देंगे square लगा देंगे बाहर के आजाएगा square लगा देंगे जैसा square चल रहा था इतना हो जाने बाद अब हम लोग square open करें लेकि यह तो into में है इसलिए बहुत easily 2 का square आजाएगा cos square x plus y upon 2 फिर cos square x my upon 2 कि बच्चों इसलिए clear नहीं हुआ है बता देता हूं square जब करेंगे तो यहां पर तीन चीज़े हैं 2 है cos है फिर cos है तो जब square open होगा इसका square होगा तो 4 हो जाएगा जब इसका square होगा तो यहां पर square आजाएगा cos square हैसी यहां पर भी cos square आजाएगा अब आते हैं इस पर हैसी यहां पर square open करते हैं एक बार cos पर square आएगा और एक बार sin पर square आएगा ठीक है value आ चुकी है इतना हो जाने के बार अब आप देखिए इसमें कुछ common तो नहीं है एक तो 4 common है ठीक है 4 common निकाल लेंगे cos square x plus y upon 2 cos square xy upon 2 लेकिस सेम है तो इसको भी मैं common निकाल लेता हूं बहुत easy method है तो यह चीज हमारे पास बचेगी cos square x mass y upon 2 plus फिर बचेगा sin square x mass y upon 2 यह चीज बचेगी एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं हाई स्कूल में हम लोग पढ़ा था कि sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है कब होता है जब sin, cos दोनों पी square हो वह साथ में angle दोनों का same हो plus का sin हो तो value बनाती है अब यहां में देखें sin, cos दो लोग हैं दोनों पी square हैं दोनों के angle same है तो यानि इसकी value कितनी आ जाएगी 1 आ जाएगी और यहां पर बचेएगा 4 cos square x plus y upon 2 तो 1 से into किसी चीज़ के into करेंगे तो हमेशा क्या आएगा same आएगा तो यानि कि हमारे पास 4 cos square x plus y upon 2 आंसर आ चुका है तो इससाथ पूरे question के solve करेंगे यहां फिरस आपको दिखा देता हूं यह मैंने यहां पे cd का फाउला दो बार लगा दिया एक बार cause में लगाया एक बार sign लगाया दोनों फाउले मैं नोट कर दी है copy pen देखि यह साथ में लखी आप भी नोट कर दे रहिए उसके बाद मैंने क्या किया इसके बाद लगा दिया इसके बाद square open कर दिया तीन टम से तीनों पर square आ गया इधा तीन टम से तीनों पर square आ गया फिर देखा 4 common है cos square x plus y upon 2 common है तो यह चीज यह चीज common आ गयी common लेने बाद यह च 5 square, T w, cos square, T w, मीशे कितना होता है? 1 होता है तो इसलिए मैंने यहाँ पे पूरी quantity को क्या लिख दिया? अब 1 से इंटु करेंगे इसके तो same ही तो answer आएगा तो यह हमारा improvement हो चुगा है complete ठीक है मिलते है next video में next question के साथ यसे next question बहुत easy है चले start करते हैं अभी start करतें next question start करते हैं fourth question same to same question देखने भी लगा रहा होगा लगाने में भी same है यह भी बहुत important question है दो मेंसे समझे 100% question एक मिलेगा exam में guarantee है, मिलेगा तो आप क्या करते हैं इसको same वैसे लगाते हैं इसमें लगाते है formula cos c minus cos d का क्योंकि यह negative sign है तो फावला इब लिख देता हूं ताकि अगर आप लोगों को याद नहीं है तो आपको याद अभी हो जाएगा cos c plus c minus cos d negative sign आगा प्लस नहीं कौन सा sign है negative यार रखेगा तो लगाते है फावला cos c minus cos d का होता है 2 sin c plus d upon 2 बहां negative sign आता है यार रखेगा फिर sin c minus d upon 2 यह चीज़ें सब में save आने है भाई यह धिया रख नहीं कॉस में अगर negative sign आता है तो sin sign आता है प्लस तो cos आता है और बहां negative sign आएगा जब यहां negative sign होगा अब आगते हैं साइन का फावला साइन का तो श्याद अभी मैंने फावला लिखा था डी लिग देता हूं सेम चीज़ लिखनी चाहिए मैं c develop फावला लगा तो c d ही ल यहां लगाएंगे तो यहां लगाएंगे cos c minus cos d मतलब negative 2 sin c plus d upon 2 sin c minus d upon 2 यानि 2 लगाएंगे sin लिखेंगे इन दोनों को एक बार जोड़ेंगे और एक बार इन दोनों को घटा देंगे और बहार लगा देंगे एक बढ़ा सा square bracket के साथ ऐसे सेम एस प्लस इधर गादें sin x मै यानि sin c minus sin d के लगाते हैं 2 cos दोनों को एक बार जोड़ना है और दोनों को एक बार घटा देना है और बहार के लगाते हैं बढ़ा सा square लगा देना क्यों कोशन चलना है square अब इतना हो जानेक बात अब हम लोग जो है square open करेंगे square open करेंगे तो यह जो power है इस negative sin को positive कर देंग 2 का 4 हो जाएगा एक बार sin square x plus y upon 2 एक बार sin square x minus y upon 2 सेम यहाँ square open कर देंगे एक बार cos पे square और एक बार sin square इतना हो जानेक बाद वही step करेंगे जो पीछे step किया था means लेगे common तो common कितना आ रहा है sin square x plus y upon 2 नहीं आ रहा है sin square x minus y upon 2 आ रहा है तो यह भी इसके पास है यह भी इसके पास है 4 इसके पास है 4 इसके पास है ले लेते हैं यहां से बार तो जब ले लेंगे यहां से common तो बचेएगा sin square x plus y upon 2 plus cos square x plus y upon 2 अब देगे फिर यहाँ पर एंगल सेम हो गए फिर लगाते हैं वह यह identity जो मैं पीछे लगाई थी sin square theta plus cos square theta is always 1 तो यह दोनों एंगल सेम साथ में square plus का sign तो यानिकि वो value हमें मिल जाएगी 1 और 1 की जब इंटू करेंगे तो क्या रहेगा सेम चीज आ जाएगे वही सेम चीज हमारा क्या है आंसर है तो साथ पूरा complete question हो चुका है दोनों similar question थे आप याद दखेगा दोनों बहुत important question है आप लगार डालिए copy-pin साथ में रखा करें note कर दे रहा करिए और जिन बच्चों अब तर चैनल को subscribe नहीं कर लिए subscribe कर लिजे क्योंकि इस पे available हैं सारे के-सारे questions तो मिलते हैं next video में next question के साथ